एपिसोड में suzlon स्टॉक को डिस्कस करेंगे। पिछले आठ दिन के कंटिन्यूअस डाउन ट्रेंड के बाद स्टॉक कल से रिवर्सल लिया और आज अगेन पाँच परसेंट की तेजी दिखी। तो इस समय आगे मेरे क्या व्यूज हैं इसको समझे। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम यहाँ पे देखेंगे बिल्कुल FREE है, इसको ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से Account Opening कर लें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करें। यहाँ अपडेट में देखेंगे तो कुछ भी बड़ा अपडेट नहीं दिख रहा है। 10 सितंबर का एक लास्ट अपडेट था, एडवाइजरी कम वार्निंग फर्स्ट अक्टूबर की थी, अनाउंसमेंट कुछ नहीं दिख रहा है। फीड देखेंगे तो कुछ बड़े नहीं दिख रहे हैं। लेकिन क्यों स्टॉक पिछले आठ दिन के कंटिन्यूअस डाउन ट्रेंड के बाद ये रिवर्सल किया है? इसका सबसे बड़ा कारण है कि कंपनी का जो सर्किट था, जो कंपनी के सर्किट थे उसको रिवाइज कर दिया गया। उसको रिवाइज करके कितना कर दिया है गया है दस परसेंट। जो पांच परसेंट था उसको बढ़ा करके दस परसेंट कर दिया है, यानी एक दिन की वोलेटिलिटी टेन परसेंट तक होगी। आज बाजार में बैंकिंग का सपोर्ट रहा, लेकिन रिलायंस ने आखिरी समय में बाजार को नीचे के तरफ ड्रैग कर दिया। आईटीसी, हिंदुस्तान यूनिलीवर और नेस्ले जैसे स्टॉक जो है वो सुबह से ही अंडर परफॉर्म रहे और बाजार फ्लैट क्लोजिंग होते हुए दिखी है। suzlon का डिलीवरी तो बेटर दिख रहा है, लेकिन ट्रेंड जो है वो थोड़ा मिसिंग है। आज का वॉल्यूम लगभग थर्टीन करोड़ का, फाइव लाख के ऊपर बायर है। और यहाँ अगर मैं आपको दिखाऊं डेली टाइम फ्रेम पे तो ये एक रिवर्सल तो दिख रहा है, लेकिन याद रखें कि जो रियल फ्रेश ट्रेंड आप एक्सपेक्ट करेंगे वो 86 के ऊपर ही करेंगे। जब तक 86 के ऊपर का ब्रेकआउट नहीं हो तब तक ये सेल ऑन राइज है। और अगर इस समय अगर आप शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव से हैं तो 72 के स्टॉप लॉस को स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे या फिर 86 के ब्रेकआउट के बाद ही ट्रेंड को लेंगे। ये पूरा कंसोलिडेट जोन है, यहाँ सावधानी बरतने की जरूरत है, बजाय कि ब्लाइंडली आप।